नमस्ते, मैं हूं sachin goyal और ekunji चैनल पर आपका स्वागत करता हूं।
दोस्तों, नसों में ब्लॉकेज होने की समस्या, कोलेस्ट्रॉल की समस्या आजकल बहुत बढ़ गई है, जिसके चलते थोड़ा सा भी डांस करते करते ही या जिम में कसरत करते करते ही अचानक हार्ट अटैक आ रहा है। तो ऐसा ना हो, नसें हमेशा साफ रहें, इसके लिए बहुत आसान घरेलू उपाय है, सब कर सकते हैं आसानी से। दोस्तों, नसों की इस तरह की सभी प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए और कोलेस्ट्रॉल को ठीक करने के लिए लहसुन का इस्तेमाल करना चाहिए। इस तरह की सभी परेशानियों के लिए लहसुन एक बहुत ही बढ़िया नेचुरल चीज़ है, जो कि आपकी बॉडी के अंदर से कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है, आपके ब्लड प्रेशर को भी कम करता है और भी बहुत सारे फायदे आपको लहसुन के इस्तेमाल से मिलते हैं। लेकिन लहसुन को कच्चा खाने पर ही इसके सारे बेनिफिट्स आपको मिलते हैं और कच्चा खाते समय आपको एक खास प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है और वो है इसका टेस्ट, क्योंकि कच्चे लहसुन का टेस्ट बहुत ज़्यादा तीखा होता है और आपको खाने के बाद मुंह में जलन भी होती है। कई लोगों को कच्चा लहसुन खाने से पेट में जलन और एसिडिटी भी होने लगती है और इसी वजह से बहुत लोग लहसुन को इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको लहसुन यूज़ करने का एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे आपको ये सारी प्रॉब्लम्स भी नहीं होंगी और आपको लहसुन के अनगिनत फायदे ही फायदे मिलेंगे। एक फायदा तो आपको ये होगा कि लहसुन को जब इस्तेमाल करेंगे तो इसका टेस्ट आपको बुरा नहीं लगेगा, इसमें आपको तेज स्मेल नहीं आएगी और एसिडिटी वगैरह आपको नहीं होगी। और दूसरा बड़ा फायदा इससे आपको ये होगा कि जो बेनिफिट्स आपको कच्चा लहसुन खाने पर मिलते हैं उसकी तुलना में इस तरह लहसुन खाने पर कई गुना ज्यादा फायदे मिलेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं लहसुन को इस्तेमाल करने के इस नए तरीके के बारे में। दोस्तों, लहसुन को खाने के इस नए तरीके को जानने से पहले हमारे लिए समझना जरूरी है कि लहसुन को खाने से हमें क्या-क्या बेनिफिट्स मिलते हैं। लहसुन के बारे में आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों कि ये आपकी Naso Ki Blockage को खोल देता है, हर तरह का जोड़ों का दर्द ठीक करता है, आपके ब्लड प्रेशर को भी कम करता है, आपकी बॉडी के अंदर से एलडीएल मतलब कि बैड कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है और एचडीएल मतलब कि गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ा देता है। इसके साथ साथ आपके ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल में रखता है, उसको बढ़ने नहीं देता है, आपके ट्राइग्लिसराइड लेवल्स को भी कम करता है, आपकी नसों को नरम, मुलायम और लचीला बनाता है, उनको सख्त होने से रोकता है और इसके साथ साथ खून को पतला भी करता है, जिसकी वजह से खून के अंदर थक्का जमने के जो चांसेस होते हैं वो काफी ज्यादा कम हो जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों, लहसुन अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपकी इम्यूनिटी को भी स्ट्रांग करता है, आपको जल्दी जल्दी बीमार पड़ने से बचाता है। गार्लिक के अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज भी होती हैं, जिसकी वजह से जोड़ों के दर्द में और आर्थराइटिस में भी इससे काफी ज्यादा आपको फायदा मिलता है। यह आपके लीवर को भी हेल्दी रखने का काम करता है और फैटी लीवर अगर आपको है तो उसको ठीक कर देता है। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कि लहसुन एक बहुत ही बढ़िया नेचुरल चीज है, जो कि न सिर्फ आपकी नसों के अंदर ब्लॉकेज को रोकता है बल्कि आपके हार्ट को भी हेल्दी रखता है। इसके अलावा बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो कि लहसुन को खाने से आपको मिलते हैं, तो इसी वजह से आपको लहसुन को रेगुलरली जरूर खाना चाहिए। लहसुन के इन सभी बेनिफिट्स को हासिल करने के लिए अक्सर हम लोग ayurveda में सुबह खाली पेट दो से तीन कलियां गार्लिक की कच्ची खाना बताते हैं।
लेकिन कच्ची खाने से एक प्रॉब्लम होती है कि इसका टेस्ट हमें बहुत ज़्यादा तीखा लगता है। बहुत सारे लोग ऐसा कहते हैं कि जब वो इसे खाते हैं तो उल्टी आ जाती है। कुछ लोगों को एसिडिटी होने लगती है और कुछ लोगों को उसका टेस्ट बिल्कुल पसंद नहीं आता है। मुंह में जलन हो जाती है या बाद में डकारें आनी शुरू हो जाती हैं और इसी वजह से ज़्यादातर लोग जो कच्चा लहसुन खाना स्टार्ट करते हैं वो बहुत जल्दी इसको यूज़ करना बंद भी कर देते हैं। तो अगर इस तरह की प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं लेकिन आप लहसुन को खाना चाहते हैं, लहसुन के सभी हेल्थ बेनिफिट्स का भरपूर फायदा लेना चाहते हैं, तो आपको लहसुन को फर्मेंट करके खाना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, फर्मेंटेड गार्लिक जो होता है ये एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है। इससे आपको जो लहसुन का टेस्ट बुरा लगता है वो टेस्ट भी बुरा नहीं लगेगा और लहसुन के जो बेनिफिट्स आपको मिलते हैं वो भी कई गुना बढ़ जाएंगे। फर्मेंटेड गार्लिक के अंदर क्या होता है कि आपका जो टेस्ट होता है वो थोड़ा स्वीट हो जाता है, उतना तेज नहीं रहता है जितना कच्चे लहसुन में होता है। इसकी स्मेल भी कम हो जाती है और इसका जो टेक्सचर है वो एक जेली की तरह नरम नरम सा हो जाता है और इसके साथ साथ इसके अंदर मेडिसिनल बेनिफिट भी कई गुना बढ़ जाते हैं। अगर हम कंपेयर करें कच्चे गार्लिक से तो फर्मेंटेड गार्लिक आपको करीब चार गुना तक ज्यादा बढ़िया रिजल्ट देता है। फर्मेंटेड गार्लिक को बनाना भी बहुत ज्यादा आसान है। तो चलिए अब जान लेते हैं कि किस तरह से आपको फर्मेंटेड गार्लिक तैयार करना है। दोस्तों, फर्मेंटेड गार्लिक तैयार करने के लिए आपको करीब दस लहसुन ले लेने हैं। ये देखिए, ये दस साबुत लहसुन मैंने ले लिए हैं। अब इनको छीलकर इनकी कलियों को अलग कर लेना है। लहसुन की ये कलियां अलग कर लेने के बाद अब इनको भी आपको छील लेना है, क्योंकि लहसुन हम बिना छिलके के ही काम में लेंगे। अगर ये छिलके वाली कलियां पाँच सात मिनट के लिए इस तरह पानी में भिगोकर रख देंगे तो इनका छिलका आप बहुत ही इजीली हटा सकेंगे। लहसुन की सारी कलियां छीलने के बाद आप इनको एक बार इस तरह धो लीजिए। फिर आप कांच का एक बड़ा सा जार लीजिए और इस कांच के जार के अंदर ये सारी कलियां आप एक साथ डाल दीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको एक लीटर पानी ले लेना है और एक लीटर पानी के अंदर आपको तीन चम्मच नमक डालकर उसको घोल लेना है, यानी नमक का पानी आपको बना लेना है। ये देखिए, खाना खाने वाली जो चम्मच आपके घर में है ना, वो तीन चम्मच इस तरह भर करके आप नमक की ले लीजिए और इस पानी में इस तरह इसको घोल लीजिए, अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। अब इस नमक वाले पानी को आप इस जार में भर दीजिए जिसमें आपने वो लहसुन की कलियां भी डाली थी। इतना पानी इसमें आपको डालना है कि लहसुन की कलियां इसमें पूरी तरह डूब जाएं। इसके बाद आपको क्या करना है, एक चम्मच आपको लेना है एप्पल साइडर विनेगर और वो भी इसके अंदर डाल देना है। और ये एप्पल साइडर विनेगर डालने के बाद इस लहसुन के जार का ढक्कन आप अच्छी तरह से लगा दीजिए और इस जार को रख दीजिए किसी नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाली जगह पर, ऐसी जगह पर जहां पर डायरेक्ट सनलाइट वगैरह या बहुत ज़्यादा गर्मी ना हो। इसके बाद आपको तीस से पैंतालीस दिन तक वेट करना है इसके फर्मेंट होने का। जब लहसुन इसमें फर्मेंट होना शुरू होता है तो उसमें से काफ़ी सारी गैस निकलती है जो आपको जार में बुलबुलों के रूप में दिखाई देनी शुरू हो जाएंगी। ये गैसेस आपके इस जार के अंदर जमा होती रहेंगी और जार के अंदर थोड़ा प्रेशर बनाती रहेंगी, इसलिए हर दो तीन दिन में एक बार आपको इस जार के ढक्कन को हल्का सा खोल देना चाहिए ताकि ये गैसें जो हैं वो बाहर थोड़े थोड़े दिन में निकलती रहें।
लहसुन जब फर्मेंट होता है तो उसका कलर कुछ चेंज हो जाता है, डार्क ब्राउन टाइप का कलर हो जाएगा या कई बार थोड़ा पर्पल कलर इसका दिखेगा। तो अगर इस तरह का कलर आपको दिखता है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको ये नहीं सोचना है कि आपका ये लहसुन खराब हो गया है। फर्मेंटेशन के दौरान लहसुन का कलर चेंज होना एक नॉर्मल बात है। करीब 40 दिन में जब ये लहसुन पूरी तरह से फर्मेंट हो जाएगा तब आपको 2 से 3 कलियां इस फर्मेंटेड गार्लिक की सुबह सुबह खाली पेट खानी है। अब आपको इसका टेस्ट भी बुरा नहीं लगेगा, आपको ज्यादा डकारें भी नहीं आएंगी और आपको इसके फायदे भी कई गुना ज्यादा मिलेंगे। फर्मेंटेड गार्लिक आपकी नसों को लचीला बनाएगा, आपकी नसों के अंदर जहां ब्लॉकेज को खत्म करेगा, आपके खून को पतला करेगा और आपके ब्लड प्रेशर को भी कम करेगा। दोस्तों, फर्मेंटेड गार्लिक वैसे तो पूरी तरह से सेफ और नेचुरल चीज़ है, लेकिन अगर आप कोई ऐसी दवाइयाँ लेते हैं जो कि आपके खून को पतला करती हैं तो ऐसे केस में आपको फर्मेंटेड गार्लिक लेने से पहले अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट करके पूछ लेना चाहिए कि आप इसको ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं, क्योंकि फर्मेंटेड गार्लिक भी आपके खून को पतला करने का काम करता है। तो दोस्तों, इस तरह से फर्मेंटेड गार्लिक बनाइए, खाइए और बिना दवाइयों के ही हैप्पी और हेल्दी लाइफ एंजॉय कीजिए।
आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए ekunji चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।